सुबह का नाश्ता हो या शाम की चाय, जब भी कुछ चटपटा और गर्मा गर्म खाने का मन होता है तो दिमाग में एक ही बात आती है कि चलिए जल्दी से पकोड़े बना लेते हैं, क्योंकि झटपट बन करके तैयार भी हो जाते हैं और टेस्टी भी बहुत होते हैं। तो आज हम बनाएंगे गर्मा गर्म आलू प्याज के पकौड़े और आप देख सकते हैं कितने बढ़िया लग रहे हैं ये पकौड़े, बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं और एकदम झटपट बन करके तैयार हो जाते हैं। तो फिर देरी किस बात की, चलिए बिना किसी देरी के रेसिपी शुरू करें। सबसे पहले एक बड़ा मिक्सिंग बोल ले लेंगे और इसमें डाल देंगे आलू। तो मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू लिए थे, जिन्हें इस तरह से छोटा छोटा पतला पतला काट लिया है। काटने के बाद इन्हें मैंने दो बार अच्छे से धो लिया था। अब इसमें डालेंगे तीन मीडियम साइज़ के प्याज और देख सकते हैं इन्हें मैंने इस तरह से लंबा लंबा पतला पतला काटा है, तो ये भी इसमें हम डाल देंगे। अब इसमें एक बड़ा चम्मच बारीक कुटा हुआ अदरक और लहसुन डालेंगे, जो कि बहुत अच्छा लगता है पकौड़ों में, और तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। तीखा आपको जितना भी पसंद है उसके हिसाब से हरी मिर्च आप कम या ज़्यादा कर लेना। मुट्ठी भर इसके अंदर बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। एक छोटा चम्मच इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और एक छोटा चम्मच ही नमक डाल रही हूँ, तो नमक भी आप टेस्ट अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। आधी छोटी चम्मच हींग डाल देंगे, जो पकौड़ों में तो अच्छी लगती ही है, साथ ही पेट के लिए भी बहुत अच्छी होती है। और आधी छोटी चम्मच ही डालेंगे इसमें अमचूर पाउडर। अब इन सारे मसालों को हम आलू प्याज के अंदर अच्छे से मिला देंगे। बहुत ही झटपट ये पकौड़े बनकर के तैयार हो जाते हैं और टेस्टी भी बहुत होते हैं। तो देख सकते हैं सारे मसालों को मैंने आलू प्याज में मिला दिया है। अब हम इसमें बेसन डालेंगे। तो एक कप मैंने बेसन लिया है। बेसन आपको आधा आधा करके ही डालना है, ज़रूरत पड़ी तो बाद में और डालेंगे, बट पहले आधा ही डालें। और अब इस बेसन को आप सारे मसालों के अंदर अच्छे से मिला दें। देखिए मैंने बेसन को इसमें मिला दिया है, बट अभी क्या है, देखिए आलू और प्याज बिल्कुल अलग-अलग पड़े हैं, बेसन कम लग रहा है मुझे, तो ये आधा जो बेसन था ये भी इसमें डाल देंगे। तो पूरा एक कप बेसन मैंने इसमें डाल दिया है। अब इस बेसन को भी आप अच्छे से इसके अंदर मिक्स करें। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से मिला दिया है, बट अभी ये काफ़ी सूखा सूखा लग रहा है, तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे अभी। तो लगभग तीन बड़े चम्मच जितना मैंने पानी डाला है बाइंडिंग के लिए। अब इस पानी को भी आप अच्छे से इसके अंदर मिक्स कर दें। अगर आपको कहीं भी लगता है कि मिक्सचर अभी भी सूखा है तो थोड़ा सा पानी आप और ऐड कर सकते हैं, पर ज़्यादा मत डालना। बेसिकली बस जो आलू और प्याज है ये बेसन में कोट हो जाए, इतना ही हमें इसे मिक्स करना है। तो अब आप देख सकते हैं बिल्कुल भी जो आलू प्याज है वो दिख नहीं रहे हैं, बेसन में अच्छे से कोट हो चुके हैं और बहुत ही अच्छी इसमें बाइंडिंग आ गई है। तो ये पकौड़ों का मिक्सचर तो एकदम रेडी हो चुका है। तो चलिए अब इन्हें फ्राई करते हैं।
तो इसके लिए मैंने कढ़ाई में तेल को गरम कर लिया है। तेल अच्छे से गरम हो गया है, बट बहुत ज़्यादा गरम भी नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। तो अब एक एक करके इसके अंदर हम पकौड़ों को डालेंगे और फ्लेम आपको मीडियम रखनी है। तो ये सारे पकौड़े मैंने इसमें डाल दिए हैं। अब मीडियम फ्लेम पे इन्हें हम बीच-बीच में चलाते हुए फ्राई करेंगे और इन्हें आपको तब तक फ्राई करना है जब तक कि इनमें हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। तो इस तरह से बीच-बीच में पलटते रहें ताकि सब तरफ से ही अच्छे से फ्राई हो। तो अब आप देख सकते हैं जो पकौड़ों का कलर है एकदम परफेक्ट आ चुका है, बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं। ये देखिए आप कितने बढ़िया लग रहे हैं ये पकौड़े। तो बस अब इन्हें हम एक प्लेट के अंदर निकाल लेंगे। बहुत ही आसान होता है इन्हें बनाना। तो सारे पकौड़ों को मैंने इस प्लेट में निकाल लिया है। सेम इस तरीके से हम बाकी पकौड़ों को भी फ्राई कर लेंगे। तो ये लीजिए दोस्तों, एकदम गर्मा गर्म आलू प्याज के पकौड़े बन करके तैयार हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से दबाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।